हेलो फ्रेंड्स तो भाई आज हम बात करने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन देख सकते हो युग्मन अभिक्रिया। तो भाई एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, और एग्जाम में पूछी भी जाती है। तो आज हम बात करेंगे बहुत ज़्यादा ही आसान रिएक्शन के बारे में। देख सकते हो विद एग्जाम्पल इसे बहुत ज़्यादा ही आसानी से देखेंगे और इम्पॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए, ठीक है। तो चलो बात करते हैं युग्मन अभिक्रिया क्या होती है, ठीक है। तो युग्मन अभिक्रिया के लिए आपको पहले थ्योरी पढ़ना होगा, फिर एग्जाम्पल से देखेंगे, ठीक है। तो चलो थ्योरी पढ़ो, क्या कह रहा है युग्मन अभिक्रिया में। कह रहा है आपसे फिनाल, कह रहा है फिनाल को 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्षारों की उपस्थिति में बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड के साथ, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करके नारंगी रंग का रंजक बनता है, ठीक है। रंजक का मतलब डाई, ठीक है, डाई बनता है और यही अभिक्रिया आपकी युग्मन अभिक्रिया कहलाती है। क्या कहा गया, आपको सिंपल फिनाल को लेना है, 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्षारों की उपस्थिति में बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करके नारंगी रंग का रंजक बनता है और यही अभिक्रिया आपकी युग्मन अभिक्रिया होती है, ठीक है। तो ये बात है आपकी युग्मन अभिक्रिया की, ठीक है। इतनी थ्योरी है इसकी, एकदम आसान। तो देखो सिंपल फिनाल आपको लेना, फिनाल का फॉर्मूला आपको पता होगा क्या होता है, C six H five O H. Phenol का क्या फॉर्मूला होता है आपका, C six H five O H, ठीक है। ये आपका फिनाल का फॉर्मूला होता है C six H five O H. और बात करें अगर इसे रिंग के माध्यम से कैसे लिखा जाए तो देख सकते हो बेंजीन रिंग है, आपको इस पे ऊपर यहाँ पे ओ एच लगा देना है, तो ये आपका क्या है फिनाल, ठीक है। आपको इसको 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्षारों की उपस्थिति में बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का, C six H five N two C L, ठीक है। ये बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो देख सकते हो, तो आपको फिनाल लेना है फिर बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। तो हमने सिंपल यहाँ देख सकते हो फिनाल ले रखा है, फिर आपका वही फॉर्मूला आपको पता है C six H five O H, ठीक है, फिनाल का, और रिंग के माध्यम से बेंजीन रिंग बनाओ, ऊपर ओ एच लगा दो, ठीक है, ये होता है फिनाल, ठीक है। और अगला फॉर्मूला आपका क्या था, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का, ठीक है, फिनाल हो गया आपका है बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। फॉर्मूला क्या होता है C six H five N two C L, क्या होता है भैया C six H five N two C L, ठीक है। और आपका देख सकते हो ये आपका वही तो लिखा हुआ है, बेंजीन रिंग बनी हुई, मतलब सी सिक्स एच फाइव, दो नाइट्रोजन है और एक क्लोरीन है, तो वही तो है C six H five N two C L. अब कह रहा था आपसे ऊपर कि क्या करना है आपको, क्षारों की उपस्थिति में क्रिया करनी है। तो सिंपल हमने यहाँ पे एन ए ओ एच लिया और 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसे गर्म करेंगे। एन ए ओ एच क्या आपका क्षार ही तो है, ठीक है, तो वही क्षार लिया आपने। तो जब इसकी क्रिया होगी तो आपका देख सकते हो एक रंजक का निर्माण होगा पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन का। देखो एकदम आसान रिएक्शन, कुछ नहीं इस पे, ठीक है। ये देखो अगर फिनाल का अणु का ये जो हाइड्रोजन है और इसका जो क्लोरीन, ये एच सी एल आपके बाहर निकल जाएगा, देख सकते हो हाइड्रोजन क्लोराइड बाहर निकल गया, जो बचा उसे आपको सिंपल बॉन्ड लगाकर जोड़ देना है। देखो ये जो आपका फिनाल की रिंग थी, फिनाल की रिंग हो गई, और आपको जो देखो ये उतना हो गया, ठीक है, फिनाल की रिंग, और आगे जो एन डबल बॉन्ड आगे की रिंग है उसको उसी तरह जोड़ देना है सिंगल बॉन्ड से, ठीक है। सिंपल केवल एच सी एल को बाहर निकालना और जो बचा उसे जोड़ दो, पैराहाइड्रॉक्सी एजोबेंजीन का निर्माण हो जाएगा। और भैया यही अपक्रिया आपकी युग्मन अपक्रिया कहलाएगी। देख सकते हो फिनाल की बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड से पैराहाइड्रॉक्सी एजोबेंजीन बन गया। और आपसे कहा गया था क्षार की उपस्थिति रखो, देखो कहा गया फिनाल तीस डिग्री सेंटीग्रेड पर क्षारों की उपस्थिति, क्षार की उपस्थिति की वजह से हमने एन ए ओ एच को लिया, क्योंकि एन ए ओ एच आपका क्या है यहाँ पे क्षार का काम कर रहा है, ठीक है। तो क्षारों की उपस्थिति में बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, तो बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड भी ले लिया, C six H five N two C L, ठीक है, और फिनाल लिया, एन ए ओ एच क्षार की उपस्थिति में गर्म कर दिया, पैराहाइड्रॉक्सी एजोबेंजीन बन गया, ठीक है। तो ये भाई थी आपकी युग्मन अपक्रिया, इंपॉर्टेंट थी एग्जाम के लिए। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.